आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Welcome question है, television is areceiver that can be turn to any transmitter. We can therefore watch and enjoy the T.V. program of our choice and different channel at prescribed times. Read the above passage and answer the following question. Why do children feel the T.V. is a boon? What are the reservations of the elderly people regard to television? What are your personal views on the subject? ठीक है, हम लोग को, अ, इस, इसका सॉल्यूशन करेंगे। तो इस, इसका अब पैसेज दिया हुआ है, उसे पढ़ना है, उसके बाद आंसर करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, why do children feel that T.V. is a boon. ठीक है, तो बच्चे ऐसा क्यों सोचते हैं कि T.V. जो है एक बून है? तो वो क्यों सोचते हैं कि because, because it is a source of knowledge, information, information and lot of entertainment. ठीक है, और बच्चे television को एज, अ, को बून क्यों समझते हैं? क्योंकि वो सोर्स ऑफ नॉलेज है, इंफॉर्मेशन है और उसमें लॉट्स ऑफ एंटरटेनमेंट होता है, इसलिए बच्चे जो है वो ऐसा फील करते हैं कि T.V. जो है एक बून है। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन क्या है कि जो एल्डर पीपल है वो लोगों का एक थॉट है television को लेके रिजर्व हो गया है, वो क्या है? ठीक है, तो elder people have reservation about the T.V. ठीक है, उन लोगों के T.V. के लिए एक रिजर्वेशन है क्योंकि सारा प्रोग्राम, अ, T.V. में दिखाते हैं, adult channels, fashion channels, horror shows telecast होता है T.V. में। ठीक है, जो कि बच्चे, जो इमेच्योर बच्चे हैं उनके माइंड के लिए सही नहीं है, अ, जो उन्हें रॉन्ग वैल्यूज़ देगा। ठीक है, तो ये सब चैनल, अ, उनके लिए, बच्चों के लिए सही नहीं है। ठीक है, तो इसलिए, अ, television consumes lot of time. ठीक है, और television जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है और जो लोग हैं जो ज़्यादा television देखने में इन्वॉल्व हो जाते हैं वो सोसाइटी से धीरे-धीरे कटने लगते हैं और, अ, वो अपनी स्टडीज़ पे भी ध्यान नहीं देते। ठीक है, बच-, बच्चे अपनी स्टडीज़ पे भी ध्यान नहीं देते और T.V. देखने के चक्कर में आसपास के लोगों से भी ज़्यादा सोशलाइज नहीं हो पाते, इसलिए elderly पीपल का ये थॉट है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि elderly people, elderly people have reservation, reservation, uh, about about the T.V., about the T.V., ठीक है, because it shows all type of programs like adult show, crime show, etc., which are not good for children, ठीक है। It, uh, takes lots of time and children don't socialize, ठीक है, वो सोशलाइज नहीं करते, and don't take their studies seriously, वो लोग अपने स्टडीज़ को भी इग्नोर करते हैं T.V. के कारण। तो ये हमारा हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन क्या है कि हमारा पर्सनल व्यूज़ क्या है इस टॉपिक पे, ठीक है। तो हमारा पर्सनल व्यू ये है कि हमें ना, अ, कोई भी चीज़ बैलेंस तरीके से करनी चाहिए। अगर हम T.V. देख रहे हैं तो हमें वो भी ज़्यादा नहीं देखना चाहिए, ठीक है। तो इस, अ, कोई, क्योंकि किसी भी ज-, कोई भी चीज़ का ज़्यादा वो हमेशा ख़राब होता है, ठीक है। तो इसलिए कोई भी कॉमेडी प्रोग्राम है तो एक दो घंटा दिन में एक दो घंटा से ज़्यादा नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग, अ, का व्यूज़, जो पर्सनल व्यूज़ है वो क्या है कि, अ, balance between the views of children and the views of elderly people, ठीक है। अ, कि personally I feel we have to strike a balance view, balance between the views of children and the views of elderly people, ठीक है। हम लोग के दोनों के व्यूज़ को बैलेंस करना चाहिए, क्योंकि किसी भी चीज़ का ज़्यादा करना वो ख़राब होता है, ठीक है। इसलिए हमें बच्चों को गाइड करना चाहिए कि हम कि एजुकेटिव प्रोग्राम्स देखें, डिस्कवरी चैनल्स, न्यूज़ चैनल्स और कॉमेडी चैनल्स भी देखें, तो वो दिन में एक या दो घंटे से ज़्यादा नहीं देखें, ठीक है। तो हमें जितना से जितना नॉलेजेबल न्यूज़ और ये देखें वो ज़्यादा फ़ायदा करेगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।